रातो रात इंगलेंड रवाना होकर रिशापन्त ने आखिर किया क्या? कौन से खास मकसद से वो इंगलेंड पहुँच चुके हैं? सारी चीजें आपको जनकारी यहीं मिल जाएगी लेकिन उससे पहले आप सबी लोग का स्वागत है इस वीडियो में मैं हूँ आपके साथ श पंथ क्रुकेट के मैदान से बहुत समय से दूर चल रहे हैं फैन्स को उनकी वापसी का बहुत जादा इंतजार है कि कब वो वापसी करेंगे और कब वो पहले जैसी एक हाथ से बल्ले बाजी करके एक हाथ का छक्का इंगलेंड औस्ट्रेलिया जैसे सभी खिलाडियों को जड़ देंगे हर किसी को उनका इंतजार है हर किसी को उनकी वापसी का इंतजार है पहले लगा था कि वो शायद आई-पिल में वापसी कर जाएंगे लेकिन ऐसा हो ना सका उसके बाद लगा था कि चलिए आई-पिल के थोड़ा सट बाद वो वापसी कर जाएंगे जो आग जो हमने इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट मैच्चुस खेलनी हैं उसमें पन्त वापसी कर जाए खैर यह तो भगवान की इच्चाइद यह जब वो चाहेंगे और जब पन्त की health चाहेगी तभी वह वापसी कर फिलहाल आपको बताये थे कि इंग्लैंड पंथ अंगर किस काम से गए हुए है तो दर असल इंग्लाइंड पंथ जो है अपनी बहन साक्शी पंथ का बर्थडे मनाने के लिए गए है वहाँ पर इंग्लाइन में उनकी बहन साक्शी और उनकी मम्मी भी मौजूद है बस उन्होंने सोशल मीडिया पर पोस्ट करी हैं बहुत खूबसूरत वो तस्वीरे हैं और यकीन मानिये इसमें रिशबपन्थ तुट से फिट भी नजर आ रहे क्योंकि उनकी पूरी बॉड़ी लग रही दिख रही है ना उनके नीज में कोई नी बैंड बांधा हुआ है और ब अभी बहुत ताइम बाद वो NCA से बाहर निकले हैं उनको भी जाइड सी बात है बहुत अच्छा फील हो रहा हुगा जब आप फैमिली के साथ रहते हैं तो आपको एक अलगी पॉजिटिविटी मिलती है तो आपको रिशापन्थ को भी एक अलगी पॉजिटिविटी मिली और यह तस्वीर आपको कैसे लगी कमेंट्स करके अपनी राय मुझे इसमें ज़रू बताएगे